नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका new utkarsh ias channel में। और chemistry की जो श्रृंखला हमने स्टार्ट की थी उसी में मैं जो है अब आगे बढ़ूंगा। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो <clears throat> वो है तत्व यौगिक परमाणु, परमाणु संरचना, आप कह सकते हैं परमाणु तथा परमाणु संरचना को लेकर के हमारा जो ये टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और कुछ कमेंट बच्चों ने किया था कि सर जो है आप शुरू से बताएं, जैसे बीच से ना बताएं, तो मैं मान के चल रहा था कि आप लोग का कॉन्सेप्ट थोड़ा बहुत जो है मजबूत होगा, इसलिए मैं, देखिए मेरी आदत है कि मैं उन टॉपिक को पहले फोकस करता हूँ जो परीक्षा दृष्टि से इंपॉर्टेंट हो, क्योंकि फर्स्ट इम्पैक्ट जो होता है वही आपका लास्ट इम्पैक्ट होता है। बट चूँकि अब कमेंट में आया है तो हम वीडियो बनाते हैं इसलिए ताकि आपको जो है आपके, आपके हित में आपका लाभ हो। तो अब आपको अगर बेसिक चीज़ें चाहिए तो फिर हमने यहाँ से जो है चेंज करे अपना, अपना जो हमने टॉपिक था वो मैंने चेंज किया। पॉलीमराइजेशन तो है ठीक, अच्छी बात है। पॉलीमराइजेशन के बाद हमें फर्मेंटेशन और कुछ इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड बताने थे, बट हमने उसको अब चेंज करके हम बेसिक कॉन्सेप्ट से अब स्टार्ट करेंगे। कहने का मतलब है वो तो रहेगा ही रहेगा, बाकी अब यहाँ से आप जो है स्टार्ट हम करेंगे, जहाँ से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए परीक्षा उपयोगी वाली जो भी चीज़ें उनको कवर करते हुए हम जो है आगे बढ़ेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चन आता है, और ख़ासकर आपसे इसमें ये नहीं पूछा जाएगा कि क्या है कैसे है, मतलब इसमें आपको ये याद रखना कि ये बेस है आपका, यहाँ से जो है बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। मतलब ये क्या है, एक तरह का आप कह सकते हैं मूल कण होते हैं, फिर आप कह सकते हैं ये मूल आधार है जिनसे जो है प्रश्न की उत्पत्ति होती है। आप ये कह सकते हैं chemistry जो है जो, जो भी आगे हम लोग पढ़ेंगे उसमें बहुत सारे टॉपिक हैं, जैसे एसिड है, बेस है, उन सभी चीज़ों का ये बेस है। तो अगर चीज़ों का अगर आपको कंसेप्ट नहीं क्लियर है जैसे, है ना, तो फिर आप आगे नहीं कर पाएंगे, फिर समस्याएं काफ़ी उत्पन्न होंगी। तो ऐसा तो है नहीं कि हम लोग को रट के आगे बढ़ जाना है, हर चीज़ों को समझ के ही आगे हम लोग कवर करना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का जो है chemistry का टॉपिक। प्लीज़ वीडियो को पूरा आप लोग देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। अपने साथ साथ अन्य अपने जो भी मित्र हैं उनको भी भेजिए ताकि उनका भी लाभ सुनिश्चित हो सके। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा जो टॉपिक है, पहला हमारा जो इसमें वो है पड़ा हुआ है, तो ये तत्व की बात कर रहे हैं। यहाँ पे हम जो है सबसे पहले पढ़ेंगे और फिर सबको डिफ्रेंशिएट भी करेंगे, आखिर होता क्या है, सब में बेसिक अंतर क्या होता है, अंतर तुलनात्मक अध्ययन हम लोग करेंगे। यहाँ पे डिफरेंशियल स्टडी अगर हम लोग करेंगे तो फिर जो है हम लोग का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। आइए देखते हैं एलिमेंट यानी तत्व क्या होता है। वह शुद्ध पदार्थ जिसे किसी भी ज्ञात भौतिक और रासायनिक विधियों से न तो दो या दो से अधिक पदार्थों में विभाजित किया जा सकता है और न ही अन्य सरल पदार्थों के योग से बनाया जा सकता है, उसे कहते हैं हम क्या कहते हैं, तत्व कहते हैं। यानी एलिमेंट जिसे इंग्लिश में बोलते हैं। तत्व क्या होता है? तत्व क्या होता है, एक प्रकार का ये पदार्थ होता है, पदार्थ को इंग्लिश में बोलते हैं मैटर। तो तत्व के अंतर्गत क्या आ गया, पदार्थ आ गया। तत्व के अंतर्गत क्या आ गया, पदार्थ आ गया।
या फिर कण भी आ सकता है। ये भी थोड़ा सा कॉन्सेप्ट याद रखिएगा। तत्वों के अंतर्गत, एलिमेंट के अंतर्गत पदार्थ कह लो या फिर कण कह लो, मैटर कह लो या पार्टिकल कह लो, बात एक ही है, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। यानी कि वह शुद्ध पदार्थ जिसे किसी भी ज्ञात भौतिक और रासायनिक विधियों से न तो दो या दो से अधिक पदार्थों में विभाजित किया सकता है, न ही दो या दो से अधिक पदार्थों के योग से उसको बनाया जा सकता है। मतलब वो बेसिक, वो बेस यानी वह मूल कण आप कह सकते हैं, वह मूल कण जो अब न तो डिवाइड हो सकता है और न ही जो है किसी के संयोग से जुड़ सकता है। अब इससे सरल मुझे नहीं लगता और कोई बताएगा, उसे ही हम कहते हैं तत्व। तो यहां पे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। एक चीज याद रखिएगा, तत्व के अंतर्गत पदार्थ या पार्टिकल आते हैं। तो तत्व के अंतर्गत पदार्थ कह लो या कण कह लो, यानी मैटर कह लो या पार्टिकल कह लो, एक ही बात है। तो जैसे सोना और चांदी, तो सोना चांदी क्या है, ये तत्व आते हैं। सोना क्या है, एक तत्व है, चांदी क्या है, एक तत्व है, यानी एलिमेंट है। इसके अंतर्गत बहुत सारे पार्टिकल हैं। सोने बहुत सारे पदार्थों, बहुत सारे पार्टिकल से मिलके बना हुआ है। चांदी जो है बहुत सारे कणों से मिलके निर्मित हुआ है। अगला है यौगिक। यौगिक में ही आप अगर जब जरा ध्यान देंगे तो क्वेश्चन में ही आपको थोड़ा सा लग जाएगा यौगिक, योग वर्ड यहाँ पे जुड़ा हुआ है। योग मतलब होता है जहाँ पे, योग मतलब होता है जुड़ना। योग वो दिवस की बात नहीं हो रही है, वो योगा वाली बात नहीं हो रही यहाँ पे। यहाँ पे chemistry के सेंस में हम लोग पढ़ रहे हैं। यहाँ पे यौगिक मतलब योग, योग मतलब जोड़ना। किन्हीं भी दो चीजों को अगर हम जोड़ेंगे तो नहीं कहते हैं इसका योग ये है, इसका योग ये है, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं एडिशन। तो यौगिक जिसे इंग्लिश में बोल देते हैं कंपाउंड। तो है क्या, वह शुद्ध पदार्थ जो रासायनिक रूप से दो या दो से अधिक तत्वों के एक निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोग से बने हैं। <coughs> कहने का मतलब यह है, जब दो या दो से अधिक तत्वों का एक निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोग होगा, यानी वहां पे हमने एलिमेंट के बारे में पढ़ा, और जब दो या दो या दो से अधिक एलिमेंट जब आपस में जुड़ जाते हैं तो वहां पे निर्माण हो जाता है यौगिक का। अभी हमने एलिमेंट पढ़ा जिसके अंतर्गत पार्टिकल्स आते थे, और हमने क्या पढ़ा, कंपाउंड पढ़ा, और कंपाउंड मिल बन मिल के बन गया किससे, एलिमेंट से। यानी बहुत सारे एलिमेंट या दो या दो से अधिक एलिमेंट मिल करके कंपाउंड का निर्माण कर लिए, जैसे जल। तो जल क्या एक यौगिक है, क्यों? क्योंकि इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों हैं, ये दोनों के संयोग से मिलकर बना हुआ है, है ना, मेरी बात समझेगा। यानी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दो प्रकार के तत्वों से मिलकर के बना है जल, और जल एक प्रकार का क्या है, कंपाउंड है। देखिए ये सब चीजें परीक्षा में पूछी नहीं जाएंगी, बट यह है कंसेप्चुअली आपको अगर ये समझे रहेंगे तो आगे काम देगी, जैसा कि मैंने अभी बता रहा हूं आपको। प्लीज वीडियो को पूरा देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है ये। अगला है परमाणु, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट परमाणु है क्या, एटम। बहुत ज़्यादा ये आता है कि ये होता क्या, बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं इसमें, एटम है क्या, तो आज ये कंफ्यूजन दूर हो जाएगा आपका।
तो अब आइए देखते समझते हैं कि परमाणु है क्या, एटम है क्या, इंग्लिश में जिसे बोलते हैं एटम। तो एटम है क्या? किसी पदार्थ या तत्व का वह सूक्ष्मतम कण। देखिए, किसी पदार्थ या तत्व का, यहां पे एक चीज बार बार कॉमन आ रही है, एलिमेंट। यानी एलिमेंट ही वह बेसिक कण है जहां से इन सभी चीजों की उत्पत्ति हो रही है। यानी एलिमेंट को थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। यानी किसी पदार्थ या तत्व का वह सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता परंतु सभी प्रकार की रासायनिक अभिक्रियाओं में भाग लेता है। अब यहां पे आपको याद रखना है, क्या याद रखना है? परमाणु वे होते हैं, परमाणु वे होते हैं जो स्वतंत्र अवस्था में तो नहीं रह सकते, जो स्वतंत्र अवस्था में तो नहीं रह सकते परंतु सभी प्रकार की रासायनिक अभिक्रियाओं में भाग लेते हैं। याद हो जाना चाहिए, याद रखिएगा, स्वतंत्र अवस्था में नहीं होते, फ्री स्टेट में नहीं पाए जाते, बट ये केमिकल जो रिएक्शंस होती है उसमें पार्टिसिपेट करते हैं। क्लियर हुआ? तो ये होता है आपका एटम। और ये भी चीज याद रखना है कि ये क्या होता है, किसका बना होता है, ये तत्व के ही पार्टिकल्स होते हैं। ठीक है, परमाणु विभाज्य है तथा इसके अंदर बहुत सारे सूक्ष्म कण होते हैं। विभाज्य मतलब होता है जिसका विभाजन हो सके, जो डिवाइड हो सके। ये विभाज्य है अर्थात इसका रासायनिक अस्तित्व है, इसका केमिकल जो है पोजीशन है, मतलब रासायनिक अस्तित्व है, विभाज्य है। और इसके अंदर बहुत सारे कण होते हैं जैसे electron, proton, neutron, positron, neutrino, anti neutrino, मतलब बहुत सारी चीजें जो है परमाणु के अंतर्गत रखी जाती हैं। क्लियर हुआ? बट निष्क्रिय गैसें, निष्क्रिय गैसें मतलब होता है इनर्ट गैसेस, बहुत इंपॉर्टेंट है। इनर्ट गैसेस मतलब कि जिनका बाह्य कोष्टक है ना, या जिनका जो सेल्स होते हैं वो पूर्ण होते हैं, ना वो इलेक्ट्रॉन लेने की अपेक्षा करते हैं ना ही देने की अपेक्षा करते हैं, उन्हें इनर्ट सेल्स में रखा जाता है निष्क्रिय गैसों में। तो helium, xenon, radon, argon, krypton, ये सभी आपके क्या हैं, निष्क्रिय गैसेस हैं। कैसी हैं? निष्क्रिय गैसेस हैं, जिसमें याद रखिएगा रेडॉन ऐसा है जिसकी खोज किसने की थी, डॉन ने की थी। और रेडॉन का प्रयोग हम कैंसर के उपचार में भी करते हैं, ये आपको याद रखना होगा। और रेडॉन एक ऐसा निष्क्रिय गैस है जो आपके एनवायरनमेंट में पाया जाता है, ये भी परीक्षा का प्रश्न हो गया। तो कई सारी चीजें यहाँ से निकल के चली आई हैं। तो परमाणु क्या है? परमाणु मतलब एटम, और एटम मतलब जो फ्री स्टेट में ना रहे बट केमिकल कंपोजिशन में पार्टिसिपेट करे। बार बार फोकस क्यों कर रहा हूं, क्योंकि अब आगे जो मेरा अगला जो इसमें होगा टॉपिक वो इंपॉर्टेंट होने वाला है और यही सब लोग अंतर भी समझेंगे। अगला है अणु। तो किसी पदार्थ, तत्व या यौगिक का वह छोटा से छोटा कण जो स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है परंतु परंतु अभिक्रिया में, रासायनिक अभिक्रिया में भाग नहीं लेता। यानी कि अणु क्या होते हैं, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं मॉलिक्यूल्स। क्या होते हैं मॉलिक्यूल्स?
भी देखिए तत्व की बात बार बार आ रही है, इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा। यानी तत्व का या फिर यौगिक का दोनों में अंतर है। मतलब जो अणु हो सकते हैं वो दो चीजों के हो सकते हैं, जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो दो चीजों के हो सकते हैं, वो आपके एलिमेंट के भी हो सकते हैं और कंपाउंड के भी हो सकते हैं। मतलब कहने का मतलब उन दोनों के ही अंतर्गत आते हैं। तो किसी पदार्थ, तत्व या यौगिक का वह छोटा से छोटा कण जो स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है, मतलब फ्री स्टेट में ये रह सकते हैं, मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो फ्री स्टेट में रह सकते हैं, परंतु रासायनिक अभिक्रिया में भाग नहीं लेते। तो परमाणु और अणु में बेसिक अंतर अब हम लोग यहाँ पे समझ पाएंगे। क्या अंतर है बेसिक अंतर, परमाणु क्या था और अणु क्या था। तो देखिए अणु क्या था, अणु स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है और रासायनिक अभिक्रिया में भाग नहीं लेता है, मतलब फ्री स्टेट में है बट केमिकल कंपोजिशन में भाग नहीं लेता। बट इसी का उल्टा कर दीजिएगा, केमिकल कंपोजिशन में जो भाग ले सकता है और फ्री स्टेट में नहीं रह सकता वो हो गया आपका परमाणु हो गया। तो दोनों ही अंतर याद रखिएगा। कभी-कभी ओरली आपसे कोई भी पूछ सकता है कि बेटा ये बताओ कि अणु और परमाणु में क्या अंतर होता है, तो बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं, परमाणु को लेके काफ़ी जो है कंफ्यूजन होता है, इसलिए कंफ्यूज नहीं होना है। याद रखिएगा अणु वे होते हैं जो स्वतंत्र अवस्था में रहते हैं और रासायनिक अभिक्रिया में भाग नहीं लेते हैं, और रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है और स्वतंत्र अवस्था में जो नहीं रहता वो है आपका परमाणु। तो मेरे हिसाब से अब शायद आपको परमाणु और अणु में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अगला हम बात करेंगे परमाणु संरचना की। किसकी बात करेंगे? परमाणु संरचना की बात करेंगे। एटॉमिक स्ट्रक्चर जिसे बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों? एटॉमिक स्ट्रक्चर जिसे हम कहते हैं, एटॉमिक स्ट्रक्चर। तो ये कुछ डायग्राम बना हुआ है एटॉमिक स्ट्रक्चर, क्योंकि देखिए परमाणु की संरचना मतलब स्ट्रक्चर कैसा है एटम का, स्ट्रक्चर कैसा है एटम का कि एक परमाणु है और उसके में क्या है, नाभिक है। नाभिक को इंग्लिश में बोलते हैं न्यूक्लियस है। क्या है? न्यूक्लियस है। न्यूक्लियस में क्या होते हैं, तो सबसे पहले आप जान लीजिए परमाणु संरचना के अंतर्गत तीन मौलिक कण आते हैं, एक इलेक्ट्रॉन होता है, प्रोटॉन होता है, न्यूट्रॉन होता है। तो याद रखिएगा परमाणु संरचना के अंतर्गत तीन मौलिक कण वो कौन कौन से हैं, तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ये आपके तीन मौलिक कण हैं। मौलिक मतलब कि मूल कण हैं। क्या है? मूल कण हैं जो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं। तो अब यहां पे देखिएगा कि परमाणु है और उसमें क्या है, नाभिक है। परमाणु है और उसमें क्या है, नाभिक है। <coughs> तो नाभिक में क्या होता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है, और इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो चारों ओर चक्कर लगाते हैं। प्रोटॉन पे जो है चार्जेस होता है वो पॉजिटिव का, न्यूट्रॉन पे जो चार्ज होता है वो न्यूट्रल होता है, मतलब जीरो होता है, और इलेक्ट्रॉन पे एक ऋणावेशित चार्ज होता है। ये भी थोड़ा सा आप हल्का सा याद रखेंगे। तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और neutron, these are the basic particle of atomic structure. Atomic structure का ये मूल पार्ट होता है। साथ ही साथ अब यहां से एक क्वेश्चन परीक्षा का कभी-कभी पूछ लेता है, ठीक है, और आप लोग पेपर सॉल्व किए होंगे तो आपको पता भी होगा कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी। ये क्वेश्चन यहां से बन सकता है, अगर आता है तो यहां से क्वेश्चन आ सकता है कि खोज किसने की थी। तो ये कोड मेरे साथ आप याद करिएगा, ईंट पर नाच।
ईंट पर नाच, जैसे मान लीजिए कोई ईटा है और उस पर जो डांस किया जाए, इसका मतलब ये हुआ, ऐसे याद करिए। तो ईंट पर नाच या ईंटे पर नाच जो भी आपको अच्छा लगता है वो आप कर लीजिएगा। ईंट पर नाच मतलब होता है इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने की थी, प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड ने की थी, न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने की थी। यानी इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन तीनों की खोजकर्ता आपको पता चल गए, ये ये इन्होंने जो है इसकी खोज की थी, ठीक है। तो ये था आज का हमारा वीडियो जो कि बेसिक वीडियो। अब इसी के आगे मैं कंटिन्यू करूंगा। मैं मेरा वीडियो बनाने का उद्देश्य सिर्फ आपके लिए होता है, तो जो आपको अच्छा लगेगा वही हम लोग कार्य करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।